नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत, वंदन, अभिनंदन है आप सभी का online special यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज से हम लोग जो है नया चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं, जो कि होगा जीव विज्ञान पर, बायोलॉजी जिसे कहते हैं। आ, दोस्तों इसके पहले हम लोगों ने हिस्ट्री कंप्लीट कर चुके हैं, ज्योग्राफी कंप्लीट कर चुके हैं, केमिस्ट्री भी कंप्लीट कर चुके हैं और नेक्स्ट हम लोग जो देख रहे हैं वो देख रहे हैं बायोलॉजी। तो दोस्तों जहाँ पर भी जनरल स्टडीज़ पूछी जा रही है वहाँ आपको जो है ये सारे लेक्चर्स आपके बहुत काम आने वाले हैं, क्योंकि इन लेक्चरों में डिस्क्रिप्टिव पार्ट के साथ साथ लास्ट फिफ्टीन ईयर्स में जो क्वेश्चंस बनते हैं, बने हुए हैं पर्टिकुलर टॉपिक पे, वो सारे कवर कर चुके हैं हम लोग, तो उनको देखना बिल्कुल भी ना भूलें। और अब अभी तक आपने चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी रेड सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि वीडियो की लेटेस्ट जानकारी सबसे पहले आपके पास हो। दोस्तों आज हम लोग जो है बेसिक देखेंगे। सबसे पहले बायोलॉजी की इनिशियल स्टेज पर हम लोग जानेंगे उसका वर्गीकरण कैसे होता है और वैज्ञानिक नाम क्या होते हैं, जीवधारियों के नाम जो है उनके बारे में हम लोग जानेंगे। तो बिना समय गवाए हम लोग शुरू करते हैं आज का टॉपिक। सबसे पहले हम लोग परिभाषा से शुरू करते हैं। दोस्तों बायोलॉजी की बायोलॉजी किसे कहते हैं? तो बेसिकली यह विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत जीवधारी या लिविंग बींग्स का अध्ययन किया जाता है, उसे बायोलॉजी कहा जाता है। बायोलॉजी की बात करेंगे तो दो शब्दों से मिला बन मिल के बना, बायो और लोगोस। बायो का अर्थ अगर हम लोग देखेंगे तो जीवन और लोगोस का अर्थ होता है अध्ययन, तो दोनों को मिलके बनता है बायोलॉजी। इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है दोस्तों, एक से दो नंबर जो है आपके बनते ही बनते हैं टॉपिक से, तो बने रहिए आप वीडियो के अंत तक, क्योंकि बेसिक जानना बहुत ज़रूरी है। सन वगैरह पूछे जाते हैं, इतिहासकारों के, माफ़ी चाहूँगा, विज्ञान वैज्ञानिकों के नाम पूछ लिए जाते हैं सीधे सीधे, तो यही सारी चीज़ें हम लोग देखने वाले हैं यहाँ पर। बायोलॉजी शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? तो लेमार्क तथा ट्रेवी ट्रेविरेनस ने नामक वैज्ञानिक ने किया था, जो कि कब किया था? 1801 ईस्वी में किया था। आगे बात करेंगे दोस्तों अरस्तु की, सभी लोग जानते हैं अरस्तु, जिन्हें फादर फादर ऑफ फादर भी कहा जाता है इसका। इनकी बात करेंगे तो तीन सौ चौरासी से तीन सौ बाईस ईस्वी पूर्व की जो इनका वो जीवन और मरण का सन है, ये ने नौ भागों में छपी हुई अपनी जंतु इतिहास नामक पुस्तक में 500 जंतुओं की रचना, स्वभाव, वर्गीकरण, जनन आदि का वर्णन किया। इसी आधार पर इन्हें जंतु विज्ञान का जनक भी माना जाता है। आगे देखेंगे दोस्तों, केवल जिज्ञासा की शांति के लिए जीवधारियों के अध्ययन को सैद्धांतिक जीव विज्ञान या प्योर बायोलॉजी कहते हैं, तथा मानव कल्याण ह्यूमन वेलफेयर के लिए अध्ययन को व्यवहारिक जीव विज्ञान या अप्लाइड बायोलॉजी कहा जाता है। दो अलग अलग चीज़ें हैं दोस्तों, प्योर बायोलॉजी और अप्लाइड बायोलॉजी। आगे देखेंगे अब कुछ समानता और विषमताओं की बात करेंगे तो समानता और विषमता के आधार पर जीवधारियों में विभिन्न समूह में विभाजित करने को क्लासिफिकेशन या वर्गीकरण कहते हैं। अब तक जो है सत्रह लाख विभिन्न प्रकार के जीवधारियों की पहचान कर उनका नामकरण किया जा चुका है। जीव विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत जीवधारियों का वर्गीकरण किया जाता है उसे क्या कहते हैं? टेक्सोनोमी कहलाता है वो। आगे देखेंगे जीवधारियों के वर्गीकरण को वैज्ञानिक आधार पर जॉन रे नामक वैज्ञानिक ने प्रदान किया। उन्होंने ही सर्वप्रथम किसी एक प्रकार के जीवधारियों के लिए स्पीशीज शब्द का प्रयोग किया। तो ऐसे ही इंपॉर्टेंट टॉपिक या पॉइंट्स आपको मिलने वाले हैं दोस्तों यहाँ पर। आ, किसको क्या कहा जाता है, कौन था जनक, और सबसे पहले जो स्पीशीज शब्द है किसने प्रयोग किया, किया, किया था तो वो थे जॉन रे थे। आगे देखेंगे केरोलस लीनियस की बात करेंगे तो 1708 से 1778 ईस्वी नामक स्वीडिश वैज्ञानिक ने सिस्टम ऑफ नेचर, इंपॉर्टेंट है, सिस्टम ऑफ नेचर नामक पुस्तक में जीवधारियों को दो वर्गों में बांटा था। पहला वर्ग था एनिमल किंगडम और दूसरा वर्ग था जो प्लांट किंगडम, जंतु जगत व पादप जगत। आगे देखेंगे कैरोलस लीनियस को वर्गीकरण का जनक या फादर ऑफ टेक्सोनॉमी भी कहा जाता है। अठारह ईस्वी की बात करेंगे तो इसमें जर्मन वैज्ञानिक ई एच हिकल ने स्पष्ट रूप से जंतु या वनस्पति श्रेणी में नहीं आने वाले एक कोशी सूक्ष्म जीवों के लिए प्रोटेस्टा शब्द का इस्तेमाल किया। तो जो बेसिक टर्मिनोलॉजी है दोस्तों वो सब आज यहाँ क्लियर होने वाली है। किसने क्या नाम दिया था, कब इस्तेमाल किया था, सन के साथ साथ सारी चीज़ें एक साथ एक छोटे से टॉपिक में कवर हो जाएगी आज। आगे देखेंगे उन्नीस सौ उनसत्तर की बात करेंगे तो द्विजगत वर्गीकरण के स्था, स्थान पर विटेक विट, विटेकर ने जीवधारियों के पांच जगत फाइव किंगडम को विभाजित किया। पांच तरीके से उन्होंने जो है आगे जाके उन्नीस सौ उनसत्तर में विभाजित किया। विटेकर द्वारा जीवधारियों को मोनेरा, प्रोटेस्टा, कवक, पादप व जंतु के में विभाजित किया। अब इसके वर्गीकरण को हम लोग जो है इस वर्ग का नाम और उसकी विशेषता देख लेते हैं। सबसे पहले मोनेरा की बात करेंगे तो इसमें असीम केंद्रक जीव इस, इसमें शामिल किए जाते हैं, जैसे जीवाणु, प्रोकार्डियोटिक जिसे कहा जाता है इंग्लिश में। तो हिंदी इंग्लिश पैरेलली चलेंगे दोस्तों, आप जो है इंग्लिश जो व्यूअर है वो भी जो है इसको साथ के साथ कवर करते हुए चलेंगे। प्रोटेस्टा की बात करेंगे दोस्तों, अगला है हमारे पास, तो इसमें जो विविध प्रकार के एक कोशिकीय प्राय जलीय समकेंद्रिक जीव शामिल है, जैसे कि युगलिना। आगे देखेंगे पादप की बात करेंगे, प्लांटी की बात करेंगे तो इसमें बहुकोशिक पादप सम्मिलित है, ये अपना भोजन प्रकाश संश्लेषण से बनाते हैं। आगे देखेंगे चौथा है कवक फंगी की बात करेंगे तो ये प्राय परपोषी जीवधारी सम्मिलित किए गए हैं, इसमें अवशोषण द्वारा पोषण होता है। एनिमिलिया, एनिमिलिया की बात करेंगे तो इसमें बहुकोशिक जंतु सम्मिलित किए गए हैं। अब बाइनरी सिस्टम की बात करेंगे तो जीव के नामकरण की द्विपद्धति। बाइनरी सिस्टम क्या होता है नामकरण में, तो कैरोलस लीनियस ने सत्रह सौ तिरपन ईस्वी में प्रचलित किया था ये सिस्टम। इस पद्धति में प्रत्येक जीवधारी का नाम लैटिन भाषा के दो शब्दों से मिलकर बना है। इंपॉर्टेंट है। पहला शब्द जो जेनेरिक नेम होगा और दूसरा जाति या स्पीशीज का नाम होगा। और ऐसे ही जो है कल्चर आगे बढ़ता चला गया और हम लोग भी जो इस्तेमाल करते हैं वो ऐसे ही करते हैं। आगे देखेंगे पहला शब्द जो वंश नाम या जेनेरिक शब्द नेम तथा दूसरा जो है स्पीशीज नेम होगा। वंश एवं जाति नामों के बाद उस वैज्ञानिक का नाम लिखा जाता था जिसने सबसे पहले इसका नाम रखा था। आगे देखेंगे इसके बारे में जो जीवधारी और उनके वैज्ञानिक नाम जो है उनके बारे में जान लेते हैं। सीधे सीधे सवाल पूछ लिया जाता है, मनुष्य को जो है वैज्ञानिक नाम क्या है मनुष्य का, तो उसका नाम होगा होमो सेपियंस, सभी को पता है। गधे डोंकी की बात करेंगे तो ई वेलगेरियस जो है इसका वैज्ञानिक नाम है। गौर की बात करेंगे तो बॉस गोरुस जो है इसका वैज्ञानिक नाम है। काउ की बात करेंगे तो बॉस इंडिकस, बफेलो की बात करेंगे तो बॉस बुबेलियस और कैमल की बात करेंगे तो केमिलिया बैक्टीरियनस जो है इसका नाम है, वैज्ञानिक नाम। डॉग की बात करेंगे तो केनिया, केनिस फेमिलियर, फेमिलियस जो है डॉग को कहा जाता है वैज्ञानिक भाषा में। एलिफेंट की बात करें तो ई मैक्सिमस इंडिस, इंडियस, इंडिकस जो है एलिफेंट को कहा जाता है। गॉड की बात करेंगे तो कोपरा हिरकस, लायन की बात करें तो पैंथरा लियो और चीता की बात करेंगे तो पैंथरा पार्डस जो है इसको वैज्ञानिक भाषा में कहा जाता है। आगे देखेंगे सुअर की बात करेंगे दोस्तों तो इसको वैज्ञानिक भाषा में सूस क्रिटेसस कहा जाता है। हनी, हनी फ्लाई या मधुमक्खी को जो है मास्का डोमेस्टिका कहा जाता है। मैंगो की बात करेंगे, मैंगो जो है दोस्तों पूछ लिया जाता है, फल को जो है सीधे सीधे मैंगो हुआ एप्पल हुआ इनके नाम पूछ लिए जाते हैं। तो इनको वैज्ञानिक भाषा साइंटिफिक लैंग्वेज में क्या कहा जाता है, मैग, मैगी फेरा इंडिका। और आंवला की बात करेंगे तो एम, एम्ब्लिका ऑफिसिनेनस कहा जाता है आंवला को। एप्पल की बात करेंगे तो मालास सिल्वेस्ट्रिस कहा जाता है। गुआवा अमरूद को क्या कहते हैं, सीडियम गुजावा। नींबू या लेमन की बात करेंगे तो सिट्रम लिमोनो। पपीता की बात करेंगे तो केरिका पपाया पपाया। अगला देखेंगे अनार की बात करेंगे तो अनार को जो है प्रूनिका ग्रेनेटम जो है साइंटिफिक लैंग्वेज में कहा जाता है। आगे देखेंगे बांस की बात करेंगे बेम्बू की, तो बेम्बू को जो है बम्बूसा तुल्दा कहा जाता है। नीम को कहा कहते हैं अजर डिरेक्टा इंडिका जो है नीम को कहा जाता है। पीपल की बात करेंगे तो फिकोस रेलिगियोसा जो है पीपल को साइंटिफिक लैंग्वेज में कहा जाता है। सागवान या टीक को जो है कहा जाता है टेक्टोना ग्रेडियंस। और शीशम इंडियन रेडवुड को जो है कहा जाता है डलबर्जिया सीसू। धान राइस की बात करेंगे तो ओर्जिया सटाइवा। गेहूं की बात करेंगे तो ट्रीट्रकम एस एस्टिवम जो है वीट को कहा जाएगा। और चने की बात करेंगे, ग्राम की बात करेंगे तो सीरेस एरिटेटियम जो है चने को कहा जाता है। तो दोस्तों ये आज का बेसिक पार्ट यहीं तक रहेगा। कल से हम लोग जो है इसके विशेष तथ्य के साथ साथ पिछले पंद्रह वर्षों में जो सवाल पूछे गए थे उनको भी देखना शुरू कर देंगे। तो आप बने रहिए हमारे साथ Online Special के साथ। और चैनल पर नए व्यूअर है दोस्तों तो आपके रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, बेल आइकन को प्रेस किया ताकि वीडियो की लेटेस्ट जानकारी सबसे पहले आपके पास हो। और टेस्ट सीरीज का टाइम ध्यान रखें दोस्तों, आप बारह बज के पंद्रह मिनट से जो है लाइव क्लास शुरू हो जाएगी। टेस्ट सीरीज चल रही है आपकी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, चाहे आप एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, आरपीएफ की तैयारी कर रहे हैं, जेई की तैयारी कर रहे हैं, या अन्य पुलिस विभाग की भर्ती हुई, आर्मी की भर्ती हुई, तो उन सभी जगह जो है वो टेस्ट सीरीज काम आने वाली। तो बने रहे आप, बिल्कुल भी देखना ना भूले, बारह बज के पंद्रह मिनट पर डेली लाइव क्लास लगती है। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।